कितना भी पानी से क्यों ना आप धो लो, आपके बाल काले के काले ही रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निधि, आप सबका वेलकम करती हूं Niidhi kitchenlifestyle चैनल पे। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप और आपके परिवार वाले सारे सुरक्षित होंगे। आज इस वीडियो में मैं बहुत ही सिंपल और बहुत ही बेहतरीन रेमेडी आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो हेल्पफुल लगेगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। पहली बार चैनल पर आए तो प्लीज़ एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना न भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आते रहेगी। दोस्तों जो रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, मात्र दो चीज़ इस्तेमाल करना है और आपके जितने भी सफ़ेद बाल हैं ना, बिल्कुल ब्लैक में चेंज हो जाएंगे। तो चलिए आपको मैं दिखाती हूँ इसे बनाना कैसे, इसे अप्लाई कैसे करना है, सारा कुछ बताऊंगी मैं। तो दोस्तों ये है ब्लैक पाउडर, ये ना ही कोई कत्था पाउडर है और ना ही कोई चारकोल पाउडर है। दोस्तों ये पाउडर कैसे बनाना है इसी वीडियो में मैं, मैं आपको बताऊंगी। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये बिल्कुल नेचुरल तरीका है अपने सफ़ेद हुए बालों को जड़ से काला बनाने का। तो इस पाउडर में हम मिक्स करने वाले हैं वैसलीन। वैसलीन आपको ईज़िली मार्केट में मिल जाएगा। आप चाहें तो वैसलीन की जगह पे एलोवेरा जेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, बस छोटे से चम्मच से एक चम्मच यहाँ पे ले लेना है और इस पाउडर में इसे डाल के अच्छी तरह से मिक्स करना है। जी हाँ दोस्तों, और आपकी ये रेमेडी बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगी। इसे आप लंबे समय के लिए स्टोर कर सकते हैं, किसी भी डिब्बे में आप इसे स्टोर कर सकते हैं। उसे एयर टाइट आप बंद कर लें और जब भी आपको किसी पार्टी फंक्शन में जाना हो बस ऐसे आपको लगा लेना है। आप चाहे तो मस्करा ब्रश से लगा लें या टूथ ब्रश से लगा लें, ईज़िली आपके जितने भी सफ़ेद बाल हैं ना बिल्कुल ब्लैक में चेंज हो जाएंगे और इसे लगाने के बाद आपको कोई भी वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए आपको मैं दिखा देती हूँ कि इसे बनाना कैसे है। तो दोस्तों इस पाउडर को मैं, इस ब्लैक पाउडर को मैं बनाई हूँ कोकोनट के इस छिलके से। जी हाँ दोस्तों, जिसे आप फेंक देते हैं ना, ये बहुत काम की है और बिल्कुल नेचुरल तरीके से आपके सफ़ेद बालों को काला बनाती है। तो दोस्तों यहाँ पे ले लेना है ये नारियल का छिलका। अब से कभी भी नारियल घर पे आए ना तो उसके छिलकों को बिल्कुल भी नहीं फेंकिएगा। और इसे हमें बिल्कुल कढ़ाई पे धीमे आंच पे इसे रोस्ट करना है। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे कि धीरे धीरे ये जलने लगेगी। बस हमें बहुत हाई फ्लेम पे इसे जलाना नहीं है, बस धीमे धीमे आंच पे इसे सेकना है दोस्तों। बस दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी ये प्रोसीजर आप कीजिएगा तो आपके पास कोई भी बच्चे नहीं होने चाहिए, क्योंकि इसमें से चिंगारी निकलती है। बस इसी तरह ये धीरे धीरे जलने लगेगा। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम मैं ऑफ कर दूंगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बर्न हो जाएगा।
तो दोस्तों आप अपनी खिड़कियां खोल दें और साथ ही साथ अगर एग्जॉस्ट है तो फ़ैन, एग्जॉस्ट फ़ैन भी ऑन कर दें ताकि इसकी जो धुआं है वो बिल्कुल बाहर निकल जाए। ये बिल्कुल धीरे धीरे इसी तरह बर्न होते रहेगा और उसके बाद आपको बहुत ही अच्छा सा ब्लैक पाउडर मिल जाएगा। बट ये देखिए अभी इसमें बहुत ज़्यादा चिंगारी है, मैंने गैस का फ्लेम भी ऑफ कर दिया है। आपको इसी तरह इसे छोड़ देना है आधे घंटे के लिए, जब तक कि ये रूम टेम्परेचर पे ना आ जाए। उसके पहले आपको हाथ नहीं लगाना, नहीं तो हाथ जल जाएगा दोस्तों। और आप देखेंगे कि ये जितना भी रेडनेस है ना, सारा ब्लैक में चेंज हो जाएगा। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि इसे क्या करना है। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा ना, बिल्कुल इस तरह से, अभी भी इसमें थोड़ी थोड़ी चिंगारी है तो इसे थोड़ी देर के लिए मैं और छोड़ दूंगी। अब इसे निकालूंगी एक प्लेट में। ये देखिए इस तरह से ये प्लेट में मैं निकाल ली हूँ। अब इसे आपको ग्राइंड कर लेना है और उसके बाद जो चाय छानने वाली जो छन्नी होती है ना, या किसी भी कॉटन आप सूती कपड़े से इसे छान लें, आपको बिल्कुल बारीक पाउडर बनके मिल जाएगा। और उसमें आपको मिक्स कर देना एलोवेरा जेल या आप मिक्स कर दें उसमें वैसलीन, और आपकी रेमेडी बनके बिल्कुल रेडी हो गई। Thank you, have a nice.